गाइस, ये कहानी है जोमेटो कंपनी के एक Delivery Boy मुकेश की, जो बिहार के एक किसान का बेटा है। दरअसल मुकेश ने स्कूल के दिनों में ही एथलेटिक्स में चार चार गोल्ड मेडल अपने नाम किए थे, लेकिन जब वो नेशनल लेवल पर खेलने गया तो किन्हीं कारणों से वो हार गया। इसकी वजह से वो डिप्रेशन में चला गया। तब उसके टीचर्स ने उसकी हौसला अफजाई की और कहा कि वो एक दिन जरूर जीतेगा। ये सुनकर मुकेश ने भी ठान लिया कि वो एक दिन जरूर जीतेगा। लेकिन मुकेश पर अपनी बहन, जो खुद एक स्टेट लेवल चैंपियन है, उसकी जिम्मेदारी भी थी, तो इसीलिए उसने जोमेटो में Delivery Boy का काम करना शुरू कर दिया। और जब जोमेटो से पहली बार उसे पैसे मिले तो उसने अपनी बजाय अपनी बहन के लिए स्पोर्ट्स शूज खरीदे। गाइस, भले ही मुकेश और उसकी बहन को उस तरह का सपोर्ट ना मिला हो जिस तरह का सपोर्ट उन्हें मिलना चाहिए, लेकिन वो कहते हैं ना कि ढूंढ लेते हैं अंधेरे में भी रोशनी, जुगनू कभी रोशनी के मोहताज नहीं होते। गाइस, इतिहास में हम सभी ने बड़े बड़े दानवीरों के बारे में पढ़ा और सुना होगा, लेकिन वर्तमान समय में भारत में जब भी दानवीरों की बात आती है तो लिस्ट में सबसे ऊपर विप्रो के संस्थापक अजीम प्रेमजी का नाम आता है। और उनकी दरियादिली का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि उन्होंने एक दिन में बाईस करोड़ रुपए और एक साल में करीबन सात हजार नौ सौ चार करोड़ रुपए दान कर दिए।